सेडान सेगमेंट तेजी से इतना छोटा हो गया है कि अब 10 सेडान भी मार्केट में अवेलेबल नहीं है। मई 2023 ऑटोमोबाइल सेक्टर के लिए काफ़ी अच्छा रहा। आज इस वीडियो में हम उन सेडान गाड़ियों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं जिन्हें काफ़ी पसंद किया गया है। शुरुआत करते हैं इस वीडियो की OKCar247 YouTube channel पर। टेंथ पोजीशन पर स्कोडा की सुपर्ब टेन यूनिट्स बिके हैं मई 2023 में। एक प्रीमियम सेडान है जिसे काफ़ी पसंद किया जाता था स्टार्टिंग में, लेकिन अब ये और नहीं आएगी। चौंतीस लाख सत्रह हज़ार रुपये की एक्स शोरूम प्राइस पर आती थी और सैंतीस लाख सत्ताईस हज़ार रुपये का इसका टॉप मॉडल आता था। इसमें बड़े अपडेट किए जाने हैं और बाद में लॉन्च किया जाएगा। ऑक्टाविया को भी डिसकंटिन्यू कर दिया गया है। नाइन पोजीशन पर मारुति सुजुकी सियाज नौ सौ बानवे यूनिट्स बिके हैं मई 2023 में। ये केवल पेट्रोल वेरिएंट में आती है, मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में। रोड प्रेजेंस के मामले में अभी भी काफ़ी अच्छी लगती है, लेकिन काफ़ी टाइम से इसको बड़े फेसलिफ्ट अपडेट नहीं मिले हैं। ये इसी लुक में काफ़ी समय से एज इट इज़ बिक रही है। नौ लाख तीस हज़ार रुपये से प्राइस शुरू होती है और बारह लाख पैंतालीस हज़ार रुपये तक जाती है। एट्थ पोजीशन पर होंडा सिटी पंद्रह सौ बत्तीस यूनिट बिके हैं मई 2023 में। होंडा सिटी को बड़े अपडेट्स मिले हैं। इसका एक हाइब्रिड इंजन ऑप्शन भी मार्केट में लॉन्च कर दिया गया है। यहाँ पर जो होंडा सिटी मार्केट में अभी अवेलेबल है उसमें आपको अब केवल पेट्रोल वेरिएंट ही मिलता है, मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में। पहले इसमें डीजल वेरिएंट भी आता था, लेकिन उसको डिसकंटिन्यू कर दिया गया। ग्यारह लाख बावन हज़ार रुपये से इसकी प्राइस शुरू होती है और सोलह लाख रुपए तक जाती है। इसके बाद फॉक्सवैगन वर्टस सेवंथ पोजीशन पर 1631 यूनिट बिके हैं इसके मई 2023 में। फॉक्सवैगन वर्टस भी केवल पेट्रोल वेरिएंट में ही आती है, मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में। ये इंडिया की सेफेस्ट सेडान है। रोड प्रेजेंस के मामले में भी ये काफ़ी शानदार है। सिक्स पोजीशन पर स्कोडा की स्लाविया सोलह सौ पचानवे यूनिट्स बिके हैं मई 2023 में। स्कोडा की स्लाविया की भी रोड प्रेजेंस काफ़ी अच्छी है। केवल पेट्रोल वेरिएंट में ही आती है, मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में। ग्यारह लाख उनतालीस हज़ार रुपये से एक्स शोरूम प्राइस शुरू होती है और अट्ठारह लाख अड़सठ हज़ार रुपये तक जाती है। फिफ्थ पोजीशन पर टाटा की टिगोर 2701 यूनिट बिके हैं मई 2023 में। टाटा की टिगोर जो है एक सेडान है, पेट्रोल के अलावा सीएनजी का ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है। सीएनजी तो केवल हर गाड़ी में मैनुअल ट्रांसमिशन में ही आता है, लेकिन यहाँ पर पेट्रोल के साथ ऑटोमेटिक का ऑप्शन भी आपको देखने को मिल रहा है। टाटा टिगोर का एक इलेक्ट्रिक वर्जन भी आता है। पेट्रोल वेरिएंट की प्राइस छः लाख तीस हज़ार रुपये से शुरू होती है और आठ लाख नब्बे हज़ार रुपये तक जाती है। और टिगोर का जो ईवी वेरिएंट आता है उसकी प्राइस बारह लाख उनचास हज़ार रुपये से शुरू होकर के तेरह लाख पिछहत्तर हज़ार रुपये तक जाती है। फोर्थ पोजीशन पर आई है होंडा अमेज।
तीन हज़ार एक सौ अट्ठाईस यूनिट्स बिके हैं होंडा अमेज के। रिसेंटली प्राइस हाइक मिला है आपको होंडा अमेज में और डीजल वेरिएंट को भी डिसकंटिन्यू कर दिया गया है। होंडा अमेज भी केवल पेट्रोल वेरिएंट में ही आती है और मैनुअल के साथ ऑटोमेटिक का ऑप्शन भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। सात लाख एक हज़ार रुपये से होंडा अमेज की प्राइस शुरू होती है और नौ लाख बासठ हज़ार रुपये तक जाती है। थर्ड हाईएस्ट सेलिंग सेडान है Hyundai की वरना। तीन हज़ार छः सौ सतासी यूनिट्स बिके हैं Hyundai वरना के। रिसेंटली बड़े अपडेट्स मिले हैं। रोड प्रेजेंस के मामले में भी काफ़ी अच्छी लग रही है। हालांकि डिज़ाइन को लेकर के काफ़ी मिक्स ओपिनियन सामने आए हैं। इंटीरियर तो शानदार है ही। यहाँ पर Hyundai वरना भी केवल पेट्रोल इंजन ऑप्शन में ही आपको देखने को मिल रही है। मैनुअल और ऑटोमेटिक ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाता है। दस लाख नब्बे हज़ार रुपये से एक्स शोरूम प्राइस शुरू होती है और सत्रह लाख अड़तीस हज़ार रुपये तक जाती है। सेकंड हाईएस्ट सेलिंग सेडान है Hyundai की ऑरा। Hyundai ऑरा के मई में 4707 यूनिट्स बिके हैं पूरे भारत के अंदर। यहाँ पर ये जो गाड़ी है पेट्रोल के साथ आ जाती है, मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का ऑप्शन मिल जाता है। हालांकि सीएनजी भी अवेलेबल है। प्राइस की बात करें तो छः लाख बत्तीस हज़ार रुपये तक प्राइस शुरू होती है और आठ लाख नब्बे हज़ार रुपये तक जाती है। नंबर वन पोजीशन पर Maruti Suzuki Dzire compact sedan है। ग्यारह हज़ार तीन सौ पंद्रह यूनिट्स बिके हैं मारुति सुजुकी डिज़ायर के। टॉप सेलिंग में नंबर वन पोजीशन पर ही हमेशा बनी रहती है। पेट्रोल और सीएनजी में अवेलेबल है, मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में। सीएनजी जो है वो सभी गाड़ियों में केवल मैनुअल ट्रांसमिशन में ही आता है। यहाँ पर मारुति सुजुकी डिज़ायर की जो प्राइजेज हैं वो छः लाख बावन हज़ार रुपये से शुरू होकर के नौ लाख उनतालीस हज़ार रुपये तक जाती हैं। तो ये थी top ten best selling sedan. इससे पहले top twenty five best selling SUVs और top twenty five best selling cars का वीडियो हमने ऑलरेडी बना दिया है। वो वीडियो नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इसी चैनल पर आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। Thank you for watching.